आज हम बनाने जा रहे हैं रोस्टेड चना दाल और sooji ke laddu. तो चलिए देखते हैं रोस्टेड चना दाल और sooji ke laddu कैसे बनाए जाते हैं। ये हमने 1 cup roasted चना दाल ली है। ये रोस्ट हुई बाज़ार में भी मिलती है, आप घर में भी इसे कर सकते हैं। ये हम 1 कप जार में डालेंगे ग्राइंडर में। 1 टीस्पून पिसी हुई छोटी इलायची। अब इन दोनों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और फाइन पाउडर बना लेंगे। रोस्टेड चना दाल और छोटी इलायची को हमने अच्छे से ग्राइंड करके इनका फाइन पाउडर बना लिया। ये देखिए बिल्कुल बारीक है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे। अब इसमें ये आधा कप तगार डालेंगे। ये बाज़ार में भी मिल जाती है और ये होममेड है। इसका वीडियो लिंक आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके बदले आप पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें तगार डालो तो अच्छे लड्डू बनते हैं। ये हाफ कप ये भी इसमें ऐड कर देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम सूजी को भून लेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, गैस जलाएंगे। गैस को लो मीडियम के बीच में करेंगे। कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और इसमें ये हाफ कप सूजी डालेंगे। ये हमने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो ग्राइंडर में उसे ग्राइंड करके बारीक कर लीजिए। अब इसे बिल्कुल सिम आंच पे भूनेंगे और लगातार कड़छी चलाएंगे। इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। सूजी ड्राई रोस्ट हो चुकी है। हमने इसे 5 मिनट ड्राई रोस्ट किया। गैस बंद कर देंगे। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे एक साइड में रख देंगे। अब ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं, उन्हें भी घी में फ्राई कर लेंगे। 1 टीस्पून घी लेंगे। गैस को बिल्कुल सिम पे करना है क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। और ये हमने कुछ पिस्ता, बादाम और काजू लिए हैं, 4-4 पीस, और बारीक काट लिया। अभी इनको भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई किया हुआ ड्राई फ्रूट बहुत अच्छा लगता है लड्डू में। बस इसे थोड़ी देर ही पलट पलट के फ्राई करना है क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है हमारी, ये उसी में ही हो जाएगा। गैस बिल्कुल सिम पे हमने रखी है। ड्राई फ्रूट्स भी हल्के फ्राई हो गए हैं। गैस बंद करके इन्हें भी एक बोल में निकाल लेंगे।
इन्हें भी एक साइड में रख लेंगे। ये हमने 1/4 कप से 2 टेबलस्पून ऊपर घी लिया है। इसको हम गरम करेंगे। इसको थोड़ा ज़्यादा गरम करना है। घी काफ़ी गर्म हो चुका है। अब गैस बंद करेंगे और इसे भी एक साइड में रख देंगे। अब एक बोल लेंगे, उसमें ये रोस्टेड चना दाल जो हमने ग्राइंड की थी इसका पाउडर डालेंगे। सूजी जो रोस्ट की थी वो भी डाल देंगे। सूजी भी ठंडी हो चुकी है। और ये ड्राई फ्रूट जो फ्राई किया था ये भी डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। ये घी गरम किया हुआ, काफ़ी गरम है घी, ये हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। इसे हाथों से मिक्स करेंगे अच्छे से, ऐसे मसल मसल के इसे मिक्स करना है। घी और डालेंगे, थोड़ा और घी डालेंगे। उतना घी डालना है जितना अच्छे से लड्डू बाइंड हो जाएं। कम पड़े तो और भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मसलेंगे। इसमें हम थोड़ा घी और डालेंगे क्योंकि ये अभी बाइंड नहीं हो रहे बराबर। अब इसमें 1 चम्मच और डालेंगे घी। पहले हमने 1/4 कप और 2 टेबलस्पून ऊपर डाले थे, 2 टेबलस्पून हमने घी और ऐड किया है इसमें। अब देखिए ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा। ये लड्डू का मिक्सचर तैयार हो गया। अब इसके हम लड्डू बनाएंगे। पेड़ा हाथ में लेंगे, आटा थोड़ा सा, जितना आपको साइज चाहिए लड्डू का बना सकते हैं। ऐसे उसको गोल करेंगे और इसी तरह सारे लड्डू बना लेंगे। प्लेट में रखते जाएंगे। सारे लड्डू हमने बाइंड कर लिए हैं। तो ये रही हमारी आज की रेसिपी रोस्टेड चना दाल और sooji ke laddu. इन्हें बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम समय में बन जाते हैं और खाने में भी बहुत यम्मी है। इन त्योहारों में आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें अपना फीडबैक दीजिए। हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.